हम पढ़ेंगे पुरुष के बारे में, पुरुष की पैचान कैसे करें और विवक्ती में इसका प्रियोग कैसे करें हमें बहुत पढ़नाई होती है विटा, यह जामने में कि कौन से करता के साथ कौन सा पुरुष आएगा धात्तु की कौन सा पुरुष की कौन सी विवक्ति का प्रियोग हम करता है आज हम इसके बारे में सिर्थे लिए हमेशा प्रथम पुरुष को हम अल्य पुरुष के नाम से भी जाते हैं मध्यापुरुष को श्रोटा और विवक्ता का जाता है आइए शिसको हम दूसी तरह से स्मझते हैं। कि जग कोई ब्यक्ति बोरता है, तो बोरता है बग्ता। बोलने माला बग्ता। तो बग्ता अपने लिए किस तरह की शंक्डों का प्रियोग करता है। मेरे, मेरे, मुझे, अमली, माझे, अमसा, आमसालब। इस तरह के प्रियोग, इस तरह के शब्दों का प्रियोग वक्ता अपने लिए स्वयम के लिए करता है तो जो वक्ता होता है वो हमेशा उत्तम पुरुष में आता है वक्ता ते साथ हम उत्तम पुरुष का प्रियोग करते है करने तो ये जो सुनने वाले हैं उनका वियोग हम शोता के रूप में इन शब्दों का प्रियोग करते हैं और इन शब्दों के लिए हम हमेशन वध्यम पुरूश का प्रियोग करते हैं वध्याप पुरुष के विवक्ति का प्रियोग हम धातों रूप में करते हैं अब समझते हैं प्रथम पुरुष के बारे में बक्ता बोल रहा है और शोता सुन रहा है पर अब तुम वागता करें किसी अन्य के बारे में जो उनके बीच में उपसे हैं, तो जो ब्यक्ति उपसे हैं है वह हुआ अन्योट, उसे लिह क्या कहेंगे ? एक और आसाल त्रीके से समझे हैं और एक गतिविदी करते हैं देखो बच्चों अब हम समझते हैं बहुत आसान तरीके से इस चीज को ये है दिव्यान सी सभी जानते हो से ये है सरोज ये दोनों आपस में बाते कर रही है और बाते कर रही है किरन के बारे ले अब तुम मानलो कि किरन हमारे बीच में रही है पीटा मपारा चलिए जाओ किरन हमारे बीच में रही है अब दिव्यान सी कुछ बाते करेंगी कुछ शब्द गोलेंगी उस पे तुम्हें पैचानना है कि वह मध्यम पुरुष्ट का प्रियोग कर रही है वह तम पुरुष्ट का प्रियोग कर रही है या प्रथम पुरुष्ट का प्रियोग कर रही है तो चलिए शुरू करते हैं दिव्यान सी सुरू करेंगी तुम्हें क्या लगता है कि यह जो और दर हमारे बीच में लखे रही है तो उसके अमेशा हम प्रत्रम्फुरुशका प्रयोग करते हैं समझ में आया है हम चलो फिर से शुरू करते हैं तुमने अपना मेरा काल्या कुला की जाए अब इसमें जो बाति बोला उसमें तुम बताएए कौन से धातु रूप में कौन से पुरुष का प्रीयोग होगा कौन से पुरुष का प्रियोग होगा तो इस वाक्य में मध्याम पुरुष का प्रियोग होगा क्योंकि यह इसके लिए बाद कर रही है तो आपको समझे बच्चों जो पाकिस ने बोला हो उसमें कौन्स पुरुष का प्रियोग हुआ समझ में आया तुम्हें आये यानि वक्ता जो शव्द अपने लिए बोलता है स्वरम के लिए बोलता है उसमें हमेशा उत्वम पुरुष का धातु हित्में उत्वम पुरुष का प्रियोग होता है और जो वक्ता शोता के लिए कहता है उसमें मध्यापुरुष का प्रियोग होता है और जब बढ़ता और सोता किसी अन्य पुरुष के बारे में बाते करते हैं जो हमारे भीच में उपसे हैं तो उसके लिए हमेशा प्रधम पुरुष का प्रियोग है तो समझे पुरुष का प्रियोग करना हाँ